मॉन्स्टर के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि डॉक्टर तेनमा ने नीना को रेस्क्यू कर लिया है और इसी के साथ में गाड़ी में बैठते हुए काफी सारी चीजें भी उसे बता दी है कि उसका नाम आना है और साथ ही में उसका एक भाई भी है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवन की शुरुआत होती है, जहाँ पे वापस ही एक बार नीना मना करती है कि मेरा नाम आना नहीं है। जहाँ पे डॉक्टर तेनमा बताते हैं कि जब तुम मेरे पास आई थी, एक छोटी सी बच्ची आई थी, तब तुम्हारा नाम आना था और तुम्हारा एक भाई था जिसका नाम जोहान था। तब जाके बार बार में नीना को अपने पुरानी फ्लैशबैक आने लगते हैं क्योंकि उसका भाई उसके सामने आया था। इसी के चक्कर में एक बार तो नीना बेहोश भी हो गई थी और वापस इस बार वो बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो गई थी क्योंकि अब जाके उसे कनेक्शन समझ में आया था कि जो बार बार में उसे झलकियां आ रही थी, वो जो चीजें भूल रही थी, वो सारी की सारी उसके भाई से रिलेटेड है। इसके बाद अभी इन्हें वापस से घर की तरफ जाना था तो डॉक्टर तेनमा बिना वेट करे नीना के साथ में सीधा उसके घर पे पहुंच जाते हैं और जोर जोर से दरवाजे को खटखटाते हैं कि प्लीज आप लोग दरवाजा खोलिए, हम लोग आ गए हैं, मैंने नीना को बचा लिया है, आप टेंशन मत लीजिए, अब हम बिल्कुल सेफ है। उसी वक्त डॉक्टर तेनमा को याद आता है कि जाने से पहले उन्होंने माउरा को बोला था कि आप पुलिस वालों को बुला लेना, पुलिस वालों को कॉल कर लेना, तब तक हम यहाँ पे आ जाएंगे और सारी चीजें समझा देना आप। लेकिन इस वक्त आसपास में कोई भी पुलिस वाले की गाड़ी नहीं खड़ी थी, इसका मतलब या तो अभी तक पुलिस वाले आई ही नहीं है या फिर इनके साथ में कुछ तो बुरा हुआ है। पता चलता दरवाजा तो पहले से ही खुला था। उसके बाद में कैसे तैसे करके डॉक्टर तेनमा और नीना अंदर जाते हैं, जहाँ पे उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती है क्योंकि अंदर जाने के बाद इन्हें सिर्फ और सिर्फ डेड बॉडीज मिलती है। नीना पहले एक बहुत बड़े सदमे से आई थी और अभी जस्ट उसके सामने बर्थडे वाले दिन उसके मम्मी और डैडी उसे मरे हुए मिलते हैं। डॉक्टर तेनमा का भी दिमाग खराब हो जाता है क्योंकि मौरा जो कि बिना किसी स्वार्थ के उसके साथ में इतने दिनों से घूम रहा था, उसकी इतनी हेल्प करा रहा था, उससे इतना ज्यादा अटैच था, वो इंसान भी बेमतलब के अंदर मौत के घाट उतर गया। वो जाके सबको सीपीआर देता है, सबके नर्व्स वगैरह चेक करता है, आंखें चेक करता है कि किसी की थोड़ी बहुत भी सांस बची हो तो वो इनमें से किसी को तो बचा ले। वो माउरा के पास जाता है, उसे उठाने की कोशिश करता है और जोर जोर से चिल्लाता है कि मैं आज के बाद कभी नहीं कहूंगा कि तुम सिगरेट पियो, तुम्हारी वाइफ भी वापस लौट के आएगी, प्लीज तुम उठ जाओ। सबसे बहुत रिक्वेस्ट करता है, भीख मांगता है कि सब उठ जाओ। इवन मौरा के मुंह के अंदर उसकी फेवरेट सिगरेट भी डालता है कि इसे पीने के लिए उठ जाओ, बस तुम प्लीज उठ जाओ। लेकिन कोई भी नहीं उठता क्योंकि सारे के सारे मर गए थे। नीना वापस से और बड़े शौक के अंदर चली जाती है कि उसके माँ बाप बेमतलब के अंदर मारे गए, कि उसे पास्ट याद आ गया था तो वो कहती है कि मैंने मारा, I killed him. Doctor Tenma को समझ में नहीं आता कि ये लड़की वापस से वही शब्द क्यों रिपीट कर रही है जो शब्द जब ये पहली बार हॉस्पिटल के अंदर आई थी तब रिपीट करे थे कि मैंने मार दिया, मैंने मार दिया, आखिर उसने किसे मारा। लेकिन जैसे डॉक्टर तेनमा उसे पूछने के लिए जाते हैं तो एना इस हालत में नहीं थी कि कुछ कह पाए और वो ऑलमोस्ट होकर गिरने वाली थी, लेकिन तभी डॉक्टर तेनमा उसे उठा लेते हैं। के बाद में वो कॉल करने के लिए जाते हैं, लेकिन पता चलता है कि कॉल के कनेक्शन तो यहाँ पे कटे हुए हैं, कहीं पे भी बिल्कुल कॉल ही नहीं लग रहा है। और तभी यहाँ पे दरवाजे पे कोई नॉक करता है। डॉक्टर तेनमा बहुत बुरी तरीके से डरा हुआ था कि कहीं यहाँ पे जोहान तो नहीं आ गया है इन्हें मारने के लिए, इसी के कारण पहले तो दरवाजा ही नहीं खोलता, लेकिन तभी पता चलता है कि बाहर तो दो पुलिस वाले डिटेक्टिव आए हुए हैं और इन्हें कहते हैं कि हमें यहाँ से कॉल आया था आने के लिए, इसी कारण हम यहाँ पे आए हैं, कि आप लोग ठीक तो है। डॉक्टर तेनमा मुंह हिलाता है और उसके बाद में इन लोगों को अंदर आने देता है। जब ये लोग अंदर आते हैं और देखते हैं कि यहाँ का माहौल तो बहुत भयंकर वाला बिगड़ा हुआ है, तो कहते हैं कि ठीक है अब तुम लोग हमारे साथ चलो, अब सारी चीजें सेफ है, हम तुम्हें हेडक्वार्टर्स लेके जाएंगे। क्या ये लड़की वही है जिसके पेरेंट्स मरे हैं? डॉक्टर तेनमा हाँ करते हैं। उसके बाद में ये दोनों ही गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं। गाड़ी काफी आगे निकल चुकी थी, लेकिन अभी भी डॉक्टर तेनमा को यूं लग रहा था कि जो मेन पुलिस स्टेशन है वो तो शहर के बीचों बीच है, तो आखिर सुनसान रास्ते पे क्यों लेके जा रहे हैं? तो डॉक्टर तेनमा पूछ ही लेते हैं कि हम आखिर कौन से पुलिस स्टेशन जा रहे हैं, जहाँ पे ये कहते हैं कि हम सिटी के दूसरे वाले पुलिस स्टेशन में जा रहे हैं क्योंकि वो वाला पुलिस स्टेशन लगता है। ये पुलिस वाले भी डॉक्टर तेनमा से आलतू फालतू की बातें करते रहते हैं कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो। जहाँ पे तेनमा बताता है कि वो जापानीज है, जापान के अंदर रहता है और उसके बाद में जर्मनी के अंदर अपनी प्रैक्टिस करने के लिए आया हुआ है। उसके बाद तेनमा पूछता है कि आखिर हमें वहाँ पहुंचने में कितनी देर लगेगी, जहाँ पे पुलिस ऑफिसर कहते हैं कि लगभग पंद्रह मिनट के अंदर हम वहाँ पे पहुंच जाएंगे। तभी एकदम से डॉक्टर तेनमा कुछ चीजें नोटिस करता है। सबसे पहली चीज कि सामने जो डिटेक्टिव बैठा है उसके कोट पे काफी सारा ब्लड लगा हुआ है, तो ऐसा तो नहीं कि इन्हीं लोगों ने नीना के माँ बाप और माउरा को मारा हो। साथ ही में डॉक्टर तेनमा को एक चीज और क्लिक करती है कि जब घर का फोन ही डेड है तो फिर इन लोगों को किसने बुलाया होगा। डॉक्टर तेनमा बुरी तरीके से डरा हुआ था कि कहीं इनके साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ है और इन्हें जब किसी ने इन्फॉर्म ही नहीं किया था तो फिर ये लोग आए कैसे, लेकिन इनकी आईडी तो एकदम ठीक लग रही है, क्या ये लोग किसी गलत इंसान के साथ में नहीं बैठे हैं या फिर कहीं जोहान तो कहीं पुलिस वालों के साथ में नहीं मिला हुआ है। इसी के कारण वो डिटेक्टिव्स को कहते हैं कि जो मेरे साथ में लड़की बैठी है इसे थोड़ा ठीक नहीं लग रहा कि हम उतर सकते हैं। लेकिन इतनी ही देर में यहाँ पे पुलिस चेकिंग आ जाती है, तो कहीं ना कहीं जाके डॉक्टर तेनमा को बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा रिलीफ फील होता है कि पुलिस वाले आसपास ही हैं। लेकिन पता चलता है कि वो पुलिस वाले इन डिटेक्टिव्स को पहले से ही जानते थे और वो पुलिस वाले इन डिटेक्टिव्स को कहते हैं कि हम यहाँ पे एक हिट एंड रन के केस के लिए खड़े हैं कि क्या तुमने किसी कार को भागते हुए देखा? तो ये डिटेक्टिव्स मना कर देते कि नहीं, हमने तो अभी तक नहीं देखा। साथ ही में पुलिस वाले डिटेक्टिव से भी पूछते कि क्या इन दोनों ने कुछ किया है, तो डिटेक्टिव मना कर देते कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि मैं इस लड़की को थोड़ा सा बाहर ले जाता हूँ, इसे बहुत ज्यादा अनईजी फील हो रहा है, थोड़ा बाहर हवा लेगी तो इसे ठीक लगेगा। ये दोनों बाहर जाके खड़े हो जाते हैं और डॉक्टर तेनमा कंटिन्यूसली सोच ही रहे थे कि कहीं इनके साथ कुछ बुरा तो नहीं हो जाए, कहीं ये असली वाले डिटेक्टिव है भी या नहीं है। तभी इनमें से एक डिटेक्टिव कहता है कि चलिए डॉक्टर तेनमा अब हमें गाड़ी के अंदर बैठना है। डॉक्टर तेनमा पलटते हैं और कहते हैं कि मैंने तुम्हें मेरा सिर्फ और सिर्फ नाम बताया था तेनमा, मैंने ये कब मेंशन किया कि मैं एक डॉक्टर हूँ, तुम्हें कैसे पता कि मैं एक डॉक्टर हूँ? जिसके बाद तो अब सबको एक बहुत ही बुरा वाला डाउट आ गया था। ये दोनों डिटेक्टिव भी डॉक्टर तेनमा को बस देख ही रहे थे और उन्हें पकड़ने के लिए भागते हैं, लेकिन इतनी देर में डॉक्टर तेनमा फुल स्पीड से जाते हैं और नीना को लेके पानी के अंदर कूद जाते हैं खुद की और नीना दोनों की जान बचाने के लिए। जिसके बाद सीन डायरेक्ट अगली मॉर्निंग का शिफ्ट होता है जहाँ पे दोनों ही पानी से निकल के एक झोपड़ी टाइप की जगह पे आ गए थे। नीना को सर्दी से बचाने के लिए उन्होंने एक कंबल वगैरह पहना रखा था, साथ ही में वो बाहर से जाके कुछ खाना भी लाए थे और उसे कहते हैं कि देखो जिंदा तो रहना पड़ेगा, अब हम जिंदा है तो खुद को जिंदा रखने के लिए खाना पीना भी पड़ेगा, ये कॉफी लो, थोड़ा सैंडविच खाओ और शांत हो जाओ और कपड़े बदलो, नहीं तो तुम बीमार हो जाओगी। नीना जिसके बाद में अंदर जाती है, कपड़े वगैरह चेंज करती है और उसके बाद में बाहर आके बताने लगती है कि हमारी जिंदगी बहुत ही मुश्किलों से होके गुजरी है, हमने हमेशा से लाशें देखी है। जिसके बाद में एक फैमिली ने हमारा ध्यान रखा, लेकिन वो फैमिली में जिंदा नहीं बच पाई। हमारा ध्यान जिस जिस फैमिली ने रखा उनमें से कोई भी जिंदा नहीं बच पाया और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ मेरे भाई ने किया था। लास्ट टाइम जो लिबर्टी फैमिली थी उस फैमिली को और किसी ने नहीं बल्कि मेरे भाई ने मारा था और वो आखिरी दिन था जब मैंने अपने भाई को शूट किया था। वो मेरी तरफ हंस रहा था और कह रहा था कि अगर मुझे मारो तो बिल्कुल सर के बीच में मारना और उसके बाद में गन को नीचे फेंक देना ताकि तुम न फंस जाओ। डॉक्टर तेनमा के होश उड़ गए जब वो ये सारी की सारी बातें सुन रहा था। फिर नीना कहती है कि उस दिन मैंने उसे मार भी दिया था, लेकिन उसके बाद आपने उसे बचा लिया, मुझे उसे मार देना चाहिए था और आपको उसे नहीं बचाना चाहिए था। ये बातें कह कहकर नीना बहुत जोर जोर से रोने लगती है और एकदम से उसका ब्रेकडाउन हो जाता है। वो बहुत जोर से रोती है कि उसके चक्कर में उसकी पूरी फैमिली बर्बाद हो गई, पिछली वाली फैमिली भी और ये वाली फैमिली भी बेमौत मर गई। डॉक्टर तेनमा उसे समझाते हैं, उसे थोड़ा शांत करते हैं कि देखो मुझे सब कुछ समझ में आ गया है, हम अब पुलिस की मदद करेंगे और अगर पुलिस वाले भी उनसे मिले हुए होंगे तो हम किसी और की मदद लेंगे, तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारा पूरा पूरा ध्यान रखूंगा और जोहान को हम लोग पकड़ के ही रहेंगे। जिसके बाद में डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि अब मुझे जाना होगा, तुम यहीं पे रहना, अगर तुम्हें किसी भी तरीके की आवाज आए तो तुम अंदर जाके छुप जाना, जब तक मेरी आवाज ना आए तब तक बाहर बिल्कुल भी मत आना, तुम्हारा भाई तुम्हें किसी भी वक्त लेने के लिए आ सकता है, तो तुम थोड़ा सा अपना ध्यान रखना, खाओ पियो और थोड़ा सा आराम करो, ये जरूरी है तुम्हारे लिए अभी। जिसके बाद में डॉक्टर तेनमा इस वक्त पुलिस स्टेशन जाता है ताकि उसे थोड़ी मदद मिल सके, लेकिन यहाँ पे पुलिस वालों के सामने काफी सारी मीडिया इकट्ठी हो रखी थी जो कि कल के केस के बारे में कहती है कि एकदम से एक मिडिल एज कपल मारा गया है और साथ ही में इनके घर पे एक जर्नलिस्ट भी मिला है जिसका नाम माउरा है, आप आखिर इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? पुलिस वाले कहते हैं कि इसके बारे में सारी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उनकी बेटी अभी तक लापता है, उनके साथ में एक जापानीज आदमी था, ये सारी बातें अभी तक इन्वेस्टिगेट की जा रही है, जो भी आगे न्यूज मिलेगी तो आप लोगों को पता चल जाएगा। डॉक्टर तेनमा इधर उधर देखते हैं तो उन्हें वही दो जो डिटेक्टिव थे आसपास दिख जाते हैं जो कि सारी की सारी भीड़ के अंदर ही खड़े थे। डॉक्टर तेनमा दोनों तरफ से कंफ्यूज हो रहे थे कि ये सच वाले डिटेक्टिव है भी या नहीं है, या फिर ये जो पुलिस वाले हैं वो जोहान से मिले हुए हैं, आखिर कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब तो वो पुलिस वालों के ऊपर बिल्कुल विश्वास नहीं कर सकता, क्योंकि अगर वो पुलिस वालों के पास वापस लौट के आया तो सबसे पहले तो उसे अरेस्ट कर लिया जाएगा। इसी के कारण वो अपना मुंह छुपाता हुआ यहाँ से भाग जाता है कि कहीं कोई उसे देख ना ले। और रास्ते में जाता जाता वो एक न्यूज़पेपर को कॉल करता है कि अभी जो एक मिडिल एज कपल की डेथ हुई थी और इसी के साथ में जो नौ साल से केस चल रहे हैं कि मिडिल एज कपल के लोगों को मारा जा रहा है, नौ साल पहले जो केस बंद हो गए थे जिनका कोई एविडेंस नहीं मिला, उन सब के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे पीछे काफी ज्यादा शोर हो रहा था, इसी के कारण ये बंदा जोर से चिल्लाता है और अपने ऑफिस वालों को शांत करता है और कहता है कि क्या तुम सच कह रहे हो? तो डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि हाँ मैं सच कह रहा हूँ, मैं एक लड़की को लेके आऊंगा जो कि तुम्हें सारा का सारा सच बताएगी, उसके बाद तुम्हें उसे प्रोटेक्शन देना होगा। ये न्यूज रिपोर्टर भी खुश हो जाता है क्योंकि उसे एक बहुत बड़ी न्यूज मिलने वाली थी। डॉक्टर तेनमा रास्ते में जाते हुए यही सोच रहे थे कि पुलिस वालों पर विश्वास नहीं किया जा सकता, लेकिन उसे न्यूज़पेपर वालों पे तो करना ही पड़ेगा, कैसे भी करके उसे नीना को सेफ रखना होगा। जिसके बाद यहाँ सीन शिफ्ट हो जाता है डिटेक्टिव लुंगे के ऊपर। हालांकि उनका इस केस से कोई लेना देना नहीं था, फिर भी वो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करते हुए पहुंच जाते हैं। इस वक्त इस केस के ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे वो डिटेक्टिव लुंगे को आके कहते भी हैं कि आपका यहाँ से कोई लेना देना नहीं है तो फिर आखिर आप क्यों आए? जहाँ पे लुंगे बताता है कि मैं तो हाइडलबर्ग के कैसल में हुए मौत के सिलसिले में यहाँ पे आया हूँ, मैंने उसे देखा था, उसके हाथ बंधे हुए थे, क्या आप लोगों ने देखा था कि उसके हाथ पे क्या बंधा हुआ था? तो दोनों डिटेक्टिव कहते हैं कि नहीं, हमें कुछ भी नहीं पता, उसके बारे में अभी तक कोई भी एविडेंस नहीं मिला है और उसके हाथ पे कुछ बंधा हुआ था तो ये भी हमें नहीं पता है। जहाँ पे लुंगे कहता है कि अब तो मैं पकड़ के ही रहूंगा कि आखिर इन सब लोगों के पीछे है कौन, ये सब आपस के अंदर जुड़े हुए हैं। सेम दिन पे इस आदमी का मरना, सेम दिन पे उस कपल का और साथ ही में जर्नलिस्ट का मरना। लुंगे उसी जगह पे पहुंच जाता है यानी कि हाइडलबर्ग कैसल के अंदर, और उसके बाद कैलकुलेशन लगाने लगता है कि कोई आदमी यहाँ से भाग कैसे सकता है, यहाँ पे कितने रास्ते एग्जिट के हैं, यहाँ पे रोशनी किस तरफ गिरती है, आने का समय जाने का समय, ये सारी चीजें वो मनी मन कैलकुलेट करता है और तभी उसी जगह पे पहुंच जाता है जहाँ पे उस गार्डनर की मौत हुई थी। और लुंगे को एक बहुत बड़ा एविडेंस मिलता है जो कि एक टाई थी। इसी टाई से उस गार्डनर का हाथ बांधा गया था और वही टाई लुंगे को मिल जाती है। जिसके बाद यहाँ सीन डॉक्टर तेनमा पे शिफ्ट होता है, जो कि इस वक्त नीना को लेने के लिए आया था। वो आवाज भी लगाता है लेकिन उसे कोई भी नहीं दिखता। वो कहता है कि नीना ये मैं हूँ, तुम बाहर आ सकती हो, तुम मत छुपो। लेकिन नीना उसे कहीं भी नहीं दिखती है। वो अंदर आता है तो डेस्क पे उसे दो बर्गर और साथ ही में कॉफी रखी हुई दिखाई देती है। साथ ही में एक लेटर भी था जिसमें लिखा हुआ था कि इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है, सारी गलती मेरी ही है, ये सारी चीजें मुझसे शुरू हुई थी और अब जो भी होगा मैं ही इसे देखूंगी, आपकी कोई गलती नहीं है, आप यहाँ से जा सकते हैं, मैंने आपके लिए बर्गर रखे हैं, प्लीज आप उसे खा लीजिएगा। डॉक्टर तेनमा पहले ही बहुत टेंशन में था, ऊपर से ये भी टेंशन हो रही थी कि आखिर इस वक्त नीना कहाँ गई होगी। वो बहुत शोर भी मचाते हैं, चिल्लाते भी हैं, लेकिन नीना कहीं भी नहीं मिलती है। उन्हें लग रहा था कि या तो उसका भाई उसे उठा के ले गया होगा या फिर वो मन ही मन सोच रहे थे कि आखिर कहीं वो अपने भाई को वापस से तो मारने नहीं निकली है, क्योंकि कहीं ना कहीं डॉक्टर तेनमा भी उतने ही जिम्मेदार है जोहान के जिंदा रहने के, क्योंकि डॉक्टर तेनमा ने ही उसका इलाज किया था, उसे जिंदा किया था, जबकि उनके डायरेक्टर ने मना भी किया था कि इसका इलाज मत करना। और इसी के साथ में गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है, जहाँ पे डॉक्टर तेनमा हर वक्त यही सोच रहे थे कि अब आखिर उन्हें क्या करना चाहिए। अगर उन्होंने जोहान को जिंदा छोड़ दिया तो क्या उन्हें जोहान को वापस ढूंढना चाहिए, या फिर आखिर नीना क्या करने वाली है, क्या वो अपने भाई को ढूंढेगी। जिसके बाद वो ये सारी चीजें छोड़ के सबसे पहले तो हॉस्पिटल जाते हैं। वो इतने टाइम बाद के अंदर लौटे थे, लेकिन फिर भी अपने केस बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व करते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से सर्जरी करके हर किसी की जान बचा लेते हैं। सारा का सारा डिपार्टमेंट उनसे बहुत ज्यादा सीखा करता था और कहता है डॉक्टर तेनमा आप कितना अच्छा काम करते हैं। लेकिन डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि हाँ बस ये अब सारी चीजें खत्म हो गई है। इसी के साथ में सीन यहाँ एवा के ऊपर शिफ्ट होता है। एवा गाइज वही है जो डायरेक्टर की बेटी थी। नौ साल पहले उसने ही डॉक्टर तेनमा को छोड़ा था, जिसके बाद में उसने तीन शादियां करी और तीनों के तीनों से डाइवोर्स ले लिया। उसके पास में खूब सारी प्रॉपर्टी थी, इसलिए खाती थी, पीती थी और बस मजे करती थी। उसे बीच बीच के अंदर फ्लैशबैक भी आया करते थे कि डॉक्टर तेनमा के साथ उसके कितने अच्छे मोमेंट्स हुआ करते थे। वो कहा करती थी कि मेरे फादर जब चीफ बन जाएंगे तो तुम डायरेक्टर बन जाओगे और मैं तुम्हारी वाइफ बन जाऊंगी, यानी कि डायरेक्टर की वाइफ, हमारी लाइफ बहुत अच्छी होगी। लेकिन उसके बाद में उसने डॉक्टर तेनमा को डिच किया और तब से वो अकेली ही है। वो मन ही मन सोचती है कि शायद उसे डॉक्टर तेनमा को कभी डिच करना ही नहीं चाहिए था। इतनी ही देर में उसे बाहर से कुछ शोर आने लगता है। इसी के कारण वो अपने सर्वेंट को कहती है कि किस तरीके का शोर है। तो एवा का सर्वेंट आके कहता है कि मैम मैंने इन्हें कहा भी सही कि प्लीज अपॉइंटमेंट लेके आइए, लेकिन ये नहीं मान रहे हैं, ये पुलिस ऑफिसर हैं। तभी यहाँ पे लूंगे बिना पूछे ही अंदर आ जाता है और उसके बाद में एवा से बात करने लगता है कि मैं वही हूँ जिन्होंने नौ साल पहले आपके फादर का केस देखा था। तो एवा भी यहाँ पे हैंड टू हैंड जवाब दे देती है कि हाँ आप वही है इंस्पेक्टर जिन्होंने मेरे फादर का केस सॉल्व तक भी नहीं किया था, तो फिर आखिर आप आज यहाँ पे क्यों आए हैं। जिसके बाद में अभी पुलिस वाला यानी कि इंस्पेक्टर लुंगे भी आके बातचीत करने लगता है कि तुम्हारे पापा कितने ज्यादा अमीर थे और उसके बाद में सारी की सारी प्रॉपर्टी, सारी की सारी जायदाद तुम्हें मिल गई, तुमने बहुत अच्छी तरीके से इनका ख्याल रखा है। एवा कहती है कि हाँ मेरे पास में किसी भी चीज की कमी नहीं है, तीन तीन शादियां हो गई है, बहुत सारा पैसा है, तुम्हें भी कुछ चाहिए तो तुम सामान लेके जा सकते हो, लेकिन मेरी बस दारू को छोड़ जाना। जिसके बाद अब तो यहाँ पे लुंगे आके इंपॉर्टेंट बात करना शुरू कर देता है, यानी कि मेन टॉपिक। वो यहाँ पे सबसे पहले तो एक टाई दिखाता है और एवा से पूछता है कि क्या आप इस टाई को जानती है, तो एवा कहती है कि मुझे कैसे याद होगी, आखिर मैंने तो कितने लोगों को टाई गिफ्ट करी होगी और किस किस को करी होगी मुझे कैसे पता होगा। डिटेक्टिव लुंगे कहता है कि ये टाई नौ साल पुराने मैन्युफैक्चरिंग का है और इसी के साथ में इसके बायर के अंदर आपका नाम लिखा हुआ है, तो आप क्या थोड़ा याद करने की कोशिश कर सकती हैं कि आपने किसे गिफ्ट किया होगा। हालांकि इसी वक्त एवा को याद आ गया था कि उसने ये किसे गिफ्ट करी थी, लेकिन वो इंस्पेक्टर के सामने कुछ भी नहीं कहती है और कहती है कि मुझे इन सब चीजों से कोई मतलब नहीं है, मुझसे फालतू बकवासें आके मत किया करो, नौ साल पहले न जाने कितनी चीजें हुई होगी, इससे मेरा क्या लेना देना। खैर आप इस टाई को आज लेकर क्यों आए हैं, जहाँ पे लुंगे बताता है कि एक मर्डर हुआ है हाइडलबर्ग कैसल के अंदर जो कि एक गार्डनर था और उसके पास में ये टाई मिली है, अगर तुम ये चीजें पता कर सको या फिर बता सको या फिर याद कर सको तो मुझे प्लीज बता दो। जहाँ पे एवा कहती है कि ठीक है मैं याद करने की कोशिश करूंगी, लेकिन अगली बार आओ तो मेरे लिए एक दारू की बोतल जरूर लेकर आना। जिसके बाद में डिटेक्टिव लुंगी तो यहाँ से चला जाता है और एवा वापस से अपने पीने के अंदर लग जाती है, लेकिन वो मन ही मन डॉक्टर तेनमा को याद करने लगती है कि आखिर उसने कितनी बड़ी स्टुपिडिटी करी थी। डॉक्टर तेनमा आए भी थे उसे समझाने के लिए कि एक बार प्लीज अपने फादर को समझाओ कि मैंने बस अपनी ड्यूटी निभाई थी, मैं आखिर कैसे किसी पेशेंट को मना कर सकता हूँ, प्लीज तुम उनसे बात करो। लेकिन एवा ने अपने एंगेजमेंट रिंग डॉक्टर तेनमा के सामने नीचे गिरा दी थी और उन्हें हमेशा हमेशा के लिए मना कर दिया था और किसी और आदमी के साथ चली गई थी। एवा को लग रहा था कि शायद यही वो सही वक्त है जिससे कि वो डॉक्टर तेनमा के पास वापस जा सकती है। जिसके बाद सीनियर डॉक्टर तेनमा के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि अपने पेशेंट से मिलते हैं। उनके पेशेंट बताते हैं कि आप कितने बड़े भगवान हैं, मैंने तो जीने की उम्मीद ही छोड़ दी थी, लेकिन आपने मुझे बिल्कुल ठीक कर दिया है, मैं अब अपने बच्चों की और अपनी ग्रैंडसन की शादियां अटेंड कर सकता हूँ, आप हमेशा इस हॉस्पिटल के साथ ही रहिएगा। अब डॉक्टर तेनमा तो जबकि इस हॉस्पिटल को छोड़ने वाले थे, लेकिन फिर भी आखिर कहते तो कहते क्या। जिसके बाद में डॉक्टर तेनमा से अब एवा मिलने के लिए आती है। ये दोनों एक दूसरे से मिलते हैं, हालचाल पूछते हैं, कहते भी हैं एक दूसरे को कि आखिर तुम कैसे हो, ये सब बातें। उसके बाद में एवा पुरानी बातें करने लगती है, कैसे उसके फादर एकदम से चले गए, उसने तो कभी सोचा भी नहीं था। और उस वक्त डॉक्टर तेनमा आए भी थे मिलने के लिए और काफी ज्यादा बात करने की कोशिश भी करी थी, लेकिन एवा ने उस वक्त ये सब चीजें नॉर्मल समझी, लेकिन डॉक्टर तेनमा ने ये सारी चीजें समझी नहीं। एवा ने वापस मिलने की कोशिश भी करी और आज भी एवा को बहुत बुरा लग रहा है कि डॉक्टर तेनमा ने उस समय बात नहीं समझी। डॉक्टर तेनमा के सामने भी वही सारे फ्लैशबैक आ रहे थे, जबकि वो एवा के साथ में रहना भी चाहते थे, लेकिन फिर भी एवा ने उनकी कदर नहीं करी। जिसके बाद में ये दोनों मिलते हैं, बातचीत करते हैं कि तुम पतली हो गई, तुम मोटी हो गई, यानी कि नॉर्मल तबीयत वगैरह पूछने की बातें। जिसके बाद में एवा कहती है कि हम इसी मौसम के अंदर मिला करते थे, साथ साथ में बैठा करते थे, घूमा करते थे, वो वक्त कितना अच्छा था। डॉक्टर तेनमा समझ गए थे कि एवा कहीं ना कहीं उसके साथ वापस रहने के लिए ही आई है। जहाँ पर डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि मेरे पास इन सब बातों के लिए टाइम नहीं है, बताओ आखिर तुम्हें क्या काम है। एवा कहती है कि मेरी बात तो सुनो, मेरी अब तक तीन शादियां टूट चुकी है और अब मुझे समझ में आ गया है कि तुम एकदम परफेक्ट पर्सन हो जो कि मेरे साथ रह सकते हो। तो डॉक्टर तेनमा जाते हुए कहते हैं कि मुझे तुम्हारी फीलिंग्स की कदर है, लेकिन अब बहुत ज्यादा देर हो चुकी है और अब मुझे तुम्हारे साथ शादी नहीं करनी। जिसके बाद तो एवा भड़क जाती है क्योंकि कहीं ना कहीं उसके ईगो पे ये बात आ चुकी थी। तो डॉक्टर तेनमा को कहती है कि देखो मुझे उस टाई के बारे में सब कुछ पता है और मुझे ये भी पता है उस टाई यानी कि उस मर्डर केस के अंदर तुम शामिल हो। अगर तुमने मेरी बात नहीं सुनी और तुमने अगर मेरी बात नहीं मानी तो मैं ये सारी की सारी बात पुलिस स्टेशन के अंदर जाके बता दूंगी। लेकिन डॉक्टर तेनमा को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि डॉक्टर तेनमा ने किसी को मारा ही नहीं था, तो फिर आखिर वो एवा की बात पे क्यों ध्यान दे। जिसके बाद तो एवा भड़क जाती है, ये बात खुद के ईगो पे ले लेती है और सारी की सारी बात जाके डिटेक्टिव लुंगे को बता देती है। उसी वक्त डिटेक्टिव लुंगे यहाँ के दो डिटेक्टिव्स को कह देता है कि जाके डॉक्टर तेनमा के अरेस्ट करने की सारी तैयारियां शुरू करो। तो ये दोनों कहते हैं लेकिन हमारे पास तो कोई एविडेंस है ही नहीं ना। तो ये कहते हैं कि मैंने किसी कपल के मर्डर के लिए डॉक्टर तेनमा का नाम नहीं लिया है, बल्कि मैंने हाइडलबर्ग कैसल के अंदर हुए मर्डर यानी कि गार्डनर के मर्डर के अंदर नाम लिया है, जहाँ पे डॉक्टर तेनमा की टाई मिली थी, जाओ और उन्हें पकड़ो। ये सारी चीजें एवा ने करी थी। सीन यहाँ पे एवा के ऊपर ही शिफ्ट होता है जो कि लुंगे को सारी चीजें बता रही थी। एवा ने बहुत बुरी चीज करी थी, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसी वक्त हम देखते हैं डॉक्टर तेनमा ने भी इसी हॉस्पिटल के अंदर खुद का रेजिग्नेशन डाल दिया था और अब वो यहाँ पे काम नहीं करना चाहता था। ये डायरेक्टर मना भी करता है कि डॉक्टर आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, लेकिन तब तक तो डॉक्टर तेनमा ये डिसाइड करके यहाँ से जा चुके थे। देखते ही देखते यहाँ पे काफी सारी पुलिस आ चुकी थी और पूरे के पूरे हॉस्पिटल को घेर लिया गया था। हर जगह पूछा जा रहा था डॉक्टर तेनमा कहाँ पर है, लेकिन कोई भी ये बात नहीं बताता कि आखिर डॉक्टर तेनमा कहाँ पर है। इसी वक्त सारे के सारे पुलिस ऑफिसर और साथ ही में डिटेक्टिव लुंगे भी डॉक्टर तेनमा के ऑफिस की तरफ आगे बढ़ रहे थे। तो पता चलता है कि उनके जितने भी पेशेंट्स थे वो सारे के सारे यहाँ पे खड़े हो गए थे, एक तरीके से प्रोटेक्शन के अंदर कि वो डॉक्टर तेनमा को लेके नहीं जाने देंगे। डॉक्टर तेनमा बहुत अच्छे डॉक्टर है, उन्होंने सबकी जान बचाई है, वो कभी किसी को नहीं मार सकते। लेकिन इंस्पेक्टर लुंगे को इन सब चीजों से क्या लेना देना था, वो तो डॉक्टर तेनमा के ऊपर कब से ही शक कर रहे थे। लेकिन हमें पता चलता है कि डॉक्टर तेनमा इस वक्त किसी एम्बुलेंस के अंदर बैठ के निकल गए थे। यहाँ पे एम्बुलेंस वाले कहते हैं कि देखिए यहाँ पे कितने सारे पुलिस वाले आ रखे हैं, जरूर कोई ना कोई तो केस हुआ होगा, क्या आपको पता है डॉक्टर? जहाँ पे डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन क्या आप मुझे स्टेशन तक छोड़ सकते हैं? तो ये एम्बुलेंस वाले कहते हैं कि हाँ जरूर डॉक्टर, हम आपको क्यों नहीं छोड़ेंगे, आप वैसे इतना बिजी रहते हैं, जरूर अभी भी आप किसी केस के सिलसिले में ही जा रहे होंगे। जहाँ पे डॉक्टर तेनमा ने आखिरी बार अपने हॉस्पिटल को देखा जहाँ पे उसने इतने साल काम किया और उसके बाद में वहां से जाने लगते हैं और मन ही मन में पुरानी यादें भी याद करते हैं कि कैसे जोहान के सामने उसे कभी नहीं कहना चाहिए था कि ये जितने भी डायरेक्टर और चीफ वगैरह हैं वो सब पैसों के भूखे हैं, उन्हें सिर्फ और सिर्फ पैसों से मतलब है, उन्हें किसी की जान की मतलब ही नहीं है, उन सबको मर जाना चाहिए था। डॉक्टर तेनमा उस दिन जोहान के सामने ये बातें नहीं कहते तो शायद जोहान कभी भी किसी को नहीं मारता। बड़ा होने के बाद जैसे उसने डॉक्टर तेनमा के सामने ही मिस्टर जंकर को मार दिया, उसके बाद और भी मिडिल एज कपल को मारा, जबकि उसके चेहरे पे कितनी मासूमियत है, कितना नॉर्मल लड़का लगता है, लेकिन अंदर से वो कितना बड़ा मॉन्स्टर है। लेकिन इन सब चीजों के बारे में डॉक्टर तेनमा को पता करना ही था, जिसके बाद कहानी तकरीबन पांच महीने आगे निकल जाती है। यहाँ पे एक ट्रक ड्राइवर था जिसके ट्रक के अंदर डॉक्टर तेनमा बैठे थे और काफी ज्यादा अलग लग रहे थे। वो कहते हैं कि इतनी गर्मी के अंदर आखिर तुम कैसे इतना बड़ा कोट पहन सकते हो, क्या तुम्हें गर्मी वर्मी नहीं लग रही क्या? लेकिन यहाँ पे डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि नहीं मुझे कोई गर्मी नहीं लग रही है। डॉक्टर तेनमा एक अखबार पढ़ रहे थे जिसके अंदर लिखा हुआ था कि पिछले तीन दिन पहले एक कपल का मर्डर हुआ है और उस कपल के सस्पेक्ट के अंदर और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर तेनमा ही है। ये सारी चीजें डॉक्टर तेनमा खुद पढ़ रहे थे। अब आखिर डॉक्टर तेनमा ने किसी का मर्डर किया है या नहीं किया है इस बारे में कुछ भी नहीं पता, लेकिन उनका फोटो जरूर छप चुका था अखबार के अंदर। साथ ही में हम एक चीज देखते हैं कि डॉक्टर तेनमा के पास में एक बंदूक है और वो उन्होंने छुपा के रख रखी है, यानी कि इस पांच महीने के अंदर डॉक्टर तेनमा के साथ में काफी सारी चीजें हुई है जो कि हमें आगे आने वाले एपिसोड्स के अंदर पता चलती जाएगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।